नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand के 20 लाख हरा राशन कार्डधारी लगा रहे पीडीएस दुकानों का चक्कर। Jharkhand सरकार की ओर से 20 लाख गरीबों का हरा राशन कार्ड तो जारी कर दिया गया है, लेकिन छह माह से इन्हें राशन नहीं मिल रहा है। लाभुक केवल हरा राशन कार्ड लेकर पीडीएस दुकानों के चक्कर लगा रहे हैं। बताया जा रहा है कि एफसीआई द्वारा चावल देने से इनकार करने की वजह से यह दिक्कत हो रही है। बता दें, राज्य सरकार ने जनवरी 2021 से Jharkhand राज्य खाद्य सुरक्षा योजना लागू की थी। इसके तहत खाद्य सुरक्षा अधिनियम से जुड़े पंद्रह लाख लाभुकों को एक रुपये प्रति किलो की दर से पाँच किलो चावल प्रति माह उपलब्ध कराया जाना था। पिछले अगस्त माह में सरकार ने पाँच लाख और गरीबों को इस योजना से जोड़ा है, यानी अब इस राज्य में योजना के लाभुक की संख्या बढ़कर बीस लाख हो गई है। इधर दस माह हो गए अनुदानित दर पर एक किलो दाल की योजना भी शुरू नहीं हो पाई है। चाईबासा में सर्च ऑपरेशन के दौरान आईडी विस्फोट में पांच जवान घायल। Jharkhand के चाईबासा जिले में नक्सलियों के खिलाफ चलाया जा रहे अभियान के दौरान हुए आईडी विस्फोट में सीआरपीएफ के पांच जवान घायल हो गए हैं। घायल सीआरपीएफ जवानों को एयरलिफ्ट कर Ranchi लाया गया है। बता दें, चार घायल जवानों को बेहतर इलाज के लिए Ranchi के मेडिका अस्पताल में भर्ती कराया गया है। दरअसल Jharkhand के चाईबासा जिले में नक्सलियों के खिलाफ कई दिनों से सुरक्षा बल अभियान पर चला रहे हैं। अभियान के दौरान ही सीआरपीएफ और जिला के जवान टोटो थाना क्षेत्र के सर्जन बुरू में सर्च ऑपरेशन चला रहे थे। इसी दौरान नक्सलियों के द्वारा लगाए गए आईडी में ब्लास्ट हो गया, जो ब्लास्ट की चपेट में आने से सीआरपीएफ के तीन जवान और दो हवलदार जख्मी हो गए हैं। ब्लास्ट होने के बाद तुरंत मामले की जानकारी पुलिस मुख्यालय को दी गई। गुमला में जंगली हाथी के हमले से वृद्ध की मौत। गुमला में जंगली हाथी के हमले से वृद्ध की मौत हो गई है। बताया जा रहा है कि सतपारा घट्टा में पचहत्तर वर्षीय सीतवा गोल शौच के लिए जा रहे थे, इसी दौरान घटना घटी है। गुमला के सदर थाना क्षेत्र के सतपारा घाटा में बुधवार की अहले सुबह जंगली हाथी की चपेट में एक वृद्ध आ गया। हाथी के हमले से पचहत्तर वर्षीय वृद्ध की मौत हो गई है। इस घटना के बाद ग्रामीण में दहशत का माहौल बन गया है। वहीं ग्रामीणों ने घटना की सूचना स्थानीय थाना और वन विभाग के अधिकारियों को दे दी है, लेकिन घटनास्थल पर कोई अधिकारी नहीं पहुंचा है। इससे ग्रामीणों में दहशत के साथ साथ गुस्सा भी है। पाँच माह की बच्ची के साथ अनशन पर बैठी शिक्षक। सरकारी कार्य की गति बहुत धीमी होती है, इस वजह से लोगों को परेशानी भी होती है। इसी का एक उदाहरण देखने को मिला कोडरमा जिला शिक्षा पदाधिकारी के कार्यालय में, जहां एक शिक्षक को अपनी बच्ची के साथ अनशन पर बैठना पड़ गया है। बता दें, कोडरमा जिले में जिला शिक्षा पदाधिकारी का कार्यालय आजकल चर्चा में बना हुआ है। दरअसल पिछले दिनों जिला शिक्षा पदाधिकारी के कार्यालय की लापरवाही के कारण 11 वर्ष के सेवा काल के बाद दिव्यांग सहायक शिक्षक को कार्यमुक्त किया गया था।
इस बार अपने वरीय अधिकारी यानी उपायुक्त के आदेश नहीं मानने का आरोप शिक्षा विभाग कार्यालय पर लग रहा है। मामला हाई स्कूल के एक शिक्षक से जुड़ा हुआ है, जो अपनी समस्या के समाधान को लेकर पाँच माह की बच्ची के साथ शिक्षा विभाग के कार्यालय पर अनशन पर बैठी हुई है। दिसोम गुरु शिबू सोरेन के आवास के बाहर जन्मदिन की बधाई देने पहुँचे कार्यकर्ता। दिसोम गुरु शिबू सोरेन का आज 11 जनवरी को जन्मदिन है। शिबू सोरेन अपना उनासीवां जन्मदिन मना रहे हैं। इस अवसर पर उनके आवास के बाहर कार्यकर्ताओं का जुटान शुरू हो गया है। बता दें, समर्थक ढोल नगाड़ों के साथ शिबू सोरेन के आवास के बाहर पहुँच रहे हैं। बता दें कि आवास को हरे और सफ़ेद गुब्बारे से सजाया गया है। शिबू सोरेन के जन्मदिन पर जेएमएम कार्यकर्ता में खासा उत्साह देखने को मिल रहा है। सभी दिसोम गुरु की एक झलक पाने और उन्हें जन्मदिन की शुभकामनाएँ देने के लिए उनके आवास के बाहर इंतजार कर रहे हैं। शिबू सोरेन ने अपने परिवार संग मनाया जन्मदिन। पूर्व केंद्रीय मंत्री और मुख्यमंत्री रहे शिबू सोरेन आज उनासीवां साल के हो गए हैं। इस अवसर पर कई बड़े नेता और झामुमो कार्यकर्ता ने उन्हें बधाई दी है और उनकी लंबी उम्र की कामना की। सुबह से ही झामुमो कार्यकर्ताओं की भीड़ उनके Ranchi स्थित आवास पर लगनी शुरू हो गई थी। सभी लोग हाथों में गुलदस्ता लिए उनके आगमन का इंतजार कर रहे थे। जैसे ही दिसोम गुरु शिबू सोरेन अपने बेटे हेमंत सोरेन और बहू कल्पना सोरेन के साथ पहुँचे, लोगों ने नारे लगाने शुरू कर दिए। बहू कल्पना सोरेन ने भी उन्हें जन्मदिन की बधाई दी और उनके दीर्घायु होने की कामना की है। बता दें, सीएम हेमंत सोरेन ने अपने पिता को जन्मदिन की शुभकामनाएँ देते हुए लंबी उम्र की कामना की है। अंठावन लाख किसानों की मदद करेगा केंद्र। सुखाड़ से जूझते Jharkhand की सुध आखिरकार केंद्र की मोदी सरकार ने ली है। बुधवार को केंद्रीय टीम ने राजधानी Ranchi स्थित चान्हो प्रखंड के चार गांवों का दौरा किया और हालात का आकलन लिया। Ranchi के नेपाल हाउस स्थित कृषि मंत्री के कार्यालय में उच्च स्तरीय बैठक भी हुई, जिसमें कृषि मंत्री बादल पत्रलेख, केंद्र सरकार के संयुक्त सचिव एस उनकी टीम और Jharkhand के कृषि सचिव अबू बकर सिद्दीकी मौजूद रहे। बैठक में Jharkhand में सुखाड़ की स्थिति और किसानों को राहत देने के उपायों पर चर्चा की गई। बैठक के बाद मीडिया से बातचीत में संयुक्त सचिव एस ने कहा है कि Jharkhand सरकार ने जो मेमोरेंडम दिया था उसका अध्ययन करने के पश्चात केंद्रीय टीम यहां पहुंची है। उन्होंने कहा है कि हमारी टीम ने फिलहाल चान्हो प्रखंड के चार स्थानों का दौरा किया है। हमने पाया है कि वहां भूमि सूखी है। Jharkhand के खिलाड़ी और कलाकारों को राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2023 में होना था शामिल। कर्नाटक में आयोजित हो रहे राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2023 में Jharkhand से हिस्सा लेने वाले करीब 100 कलाकार कार्यक्रम में जाने से वंचित रह गए। जो खिलाड़ी और कलाकार राष्ट्रीय युवा महोत्सव में नहीं जा सके, उन्होंने नाराजगी जाहिर करते हुए कहा है कि खेल विभाग एवं कला संस्कृति विभाग ने कलाकारों एवं खिलाड़ियों के साथ गलत किया है, क्योंकि सभी खिलाड़ी और कलाकार सोमवार से ही अपने कई महत्वपूर्ण कार्यों को छोड़कर राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2023 में शामिल होने के लिए Ranchi आए थे। फिर Ranchi से सभी खिलाड़ियों और कलाकारों को महोत्सव में शामिल होने के लिए कर्नाटक जाना था। Ranchi से कर्नाटक तक भेजने की जिम्मेदारी खेल एवं कला संस्कृति विभाग की थी, लेकिन विभाग की तरफ से कलाकारों एवं खिलाड़ियों की रेलवे टिकट नहीं कटाई गई।
समेत शिखर विवाद से cm Hemant को होगा फायदा या बढ़ेगी टेंशन। समेत शिखर विवाद अब नया रंग लेने जा रहा है। ताजा विवाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और उनकी पार्टी झामुमो के लिए असहज करने वाला है। गिरिडीह में मंगलवार को आदिवासी प्रदर्शनकारियों ने राज्य और केंद्र सरकार का पुतला भी फूका है। नाराजगी दोनों को झेलनी पड़ी। सवाल है कि सीएम हेमंत सोरेन को इसका नुकसान होगा या फायदा। मामले में अब जैन शांत हैं, लेकिन आदिवासी भड़क उठे हैं। मंगलवार को गिरिडीह में आदिवासियों का जनसैलाब उमड़ा और मरांग बुरु की मांग उठी है। संताल आदिवासी की ओर से बड़े राजनीतिक चेहरे के रूप में सालखन मुर्मू और सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा के विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने इस जनाक्रोश को आवाज़ दी है। इनके निशाने पर राज्य की हेमंत सोरेन सरकार भी थी और केंद्र की मोदी सरकार भी। देवघर में शख्स पर फेंका बम, उड़े शरीर के चिथड़े। Jharkhand के देवघर में बुधवार की सुबह दिल दहलाने वाली वारदात हुई है। अपराधियों ने एक शख्स पर बम से हमला कर दिया है। हमले में शख्स के शरीर के चिथड़े चिथड़े हो गए। मृतक की पहचान लक्ष्मी यादव के रूप में हुई है। बताया जाता है कि छह की संख्या में आए अपराधियों ने इस वारदात को अंजाम दिया है। पुलिस ने छत बिछत हालात में शव को बरामद किया और पोस्टमार्टम के लिए भेजा है। मिली जानकारी के मुताबिक देवघर नगर थाना क्षेत्र अंतर्गत कोरियासा राजकीयकृत मध्य विद्यालय के सामने व्यक्ति की मारकर हत्या की गई है। बीएड व एमएड में नामांकन के लिए देना होगा एग्जाम। Jharkhand मंत्रिपरिषद की बैठक में मंगलवार को कई महत्वपूर्ण फैसले लिए गए। इसके तहत प्रवासी मजदूरों की सामान्य मौत होने पर भी पार्थिव शरीर उसके गांव लाने में सरकार आर्थिक सहायता देगी। वहीं राज्य के सरकारी और निजी बीएड एमएड कॉलेजों में नामांकन Jharkhand संयुक्त प्रवेश परीक्षा परिषद द्वारा आयोजित प्रवेश परीक्षा के जरिए होगी। उच्च एवं तकनीकी शिक्षा द्वारा तैयार यूजीसी रेगुलेशन 2018 के संशोधित प्रस्ताव को स्वीकृति दी गई है। पारसनाथ मामला में आदिवासी 30 जनवरी को रखेंगे उपवास। आदिवासियों के महानायक बिरसा मुंडा की जन्मस्थली खूंटी जिले के उलिहातू में आदिवासी पारसनाथ पहाड़ी को बचाने के लिए अपने आंदोलन के प्रति एकजुटता दिखाने के लिए 30 जनवरी को एक दिन का उपवास करेंगे। आदिवासी संस्थाओं के संयुक्त फोरम के एक सदस्य ने यह जानकारी दी है। बड़ी संख्या में आदिवासी मंगलवार को गिरिडीह जिले में पारसनाथ पहाड़ियों के पास एकत्र हुए और राज्य सरकार व केंद्र से इस स्थल को जन समुदाय के चंगुल से मुक्त कराने का आग्रह किया है। मांग पूरी नहीं होने पर उन्होंने उग्र आंदोलन की चेतावनी भी दी है। प्राइवेट सेक्टर में नौकरियां देने पर जोर। निजी क्षेत्रों में Jharkhand के युवाओं को राज्य में पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण को लेकर आज श्रम विभाग की ओर से एक होटल में कार्यशाला का आयोजन किया गया। कार्यशाला में मुख्य अतिथि के रूप में श्रम नियोजन एवं कौशल विभाग के मंत्री सत्यानंद भोक्ता उपस्थित रहे। साथ ही कई कंपनी धारक भी इस कार्यशाला में मौजूद थे। इस मौके पर श्रम विभाग के सचिव राजेश शर्मा ने कहा है कि Jharkhand के स्थानीय युवाओं को रोजगार मिल पाए, Jharkhand का किस तरीके से विकास हो, इसके लिए हमारा प्रयास रहेगा। साथ ही उन्होंने नियोजन नीति पर कहा है कि जो नियोजन नीति रद्द हुई है वह सरकारी विभाग के नौकरियों के लिए है। प्राइवेट सेक्टर के नौकरियों के लिए नियोजन अधिनियम 2021 एवं नियोजन नियमावली 2022 के तहत है। प्राइवेट सेक्टर में नौकरियां दी जाएगी। धन्यवाद।